जारे साथियों में हूँ आपका दोस्ट डॉक्टर आकेस कुमार त्रिपाथी और क्लास 9 का ये टॉपिक जिसमें रिप्रेजेंटेशन आफ इसक्वेर रूट आफ 3.5 इसक्वेर रूट आफ 5 इसक्वेर रूट आफ 7 आपको रियल लाइन पर नंबर लाइन पर मार्क करने क के questions आते हैं और बच्चे confused हो जाते हैं बहुत ही important चीज है मैं आपको मार्क करने का एक ultimate आइडिया बताता हूं और आपको बेहतेरीन तरकीब से सिखाता हूं ताकि आपको कोई भी question आसानी से समझ में आ जाए तो रूट 5 के लिए तो spiral लाइन भी है पर रूट 3.5 के लिए spiral लाइन नहीं है spiral जो आपने देखा होगा इसे spiral कर बनता है मैंने अपनी वीडियो में डिसकस किया है आज हम इसको नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करेंगे और सरकल की help से रिप्रेजेंट करेंगे तो आप मेरे साथ बने रहें देखते रहें और चैनल को like share subscribe जरूर कर से आपको निश्चित तोर पे समझ में आएगा तो सबसे पहले आप रूट 3.5 का question उठा लें रूट 3.5 के लिए एक काम करते हैं एक real line बना दे आप 3.5 cm की 3.5 cm की real line measure करके बना दे मैं नाम इसको assign करना सिखाता हूं आप इसको A नाम दे दे इसको O नाम दे दे इसकी length कितनी है length आप notice करें सबसे पहला काम आप 3.5 बना दे 3.5 बना दे फिर उसके बाद यह first step है second step में एक आप 90 degree की line बना दे एक 90 degree की line बना दे यह second step है third step में आप फिर से सुनिए third step में आप इसको extend करें कितना extend करें केवल 1 cm बढ़ा दे तो अगर आप इसको यहां से यहां तक 1 cm बढ़ा देंगे तो यह total आपका कितना हो जाएगा यहां से लेके यहां तक यह total हो जाएगा आपका 4.5 4.5 का half ले ले आप 4.5 का half क्या होता है तो 4.5 को आप 2 से divide कर देंगे तो आप देखें कितना आएगा आपके पास तो 4.5 को divide करेंगे तो यह आजाएगा आपका 2.5 4.5 है 3.5 प्लस 1 exactly 4.5 को 2 से divide करेंगे तो यह आजाएगा 2.5 का half क्या होगा तो यह आजाएगा आपका 2.25 तो आप 2.25 ले ले तो 2.25 आप कहां से measure करेंगे यहां से measure करें 2.25 तो 2.25 तकरीवन आपका यह यहां पर आएगा यह कितना हो गया दोस्तों यह हो गया आपका 2.25 यहां से लेके यहां तक 2.25 इस पॉइंट को नाम दे आप C इस पॉइंट को नाम दे आप B पॉइंट के नाम assign करने में confuse ना हूँ फिर से मैं आपको बोलता हूँ step 1 में आप जितने नंबर का जितने का आपको square root निकालना है 3.5 का तो 3.5 बना दे AO 3.5 बना दे मैं चाहो तो आपको steps लिख देता हूँ यहां पर steps लिख देता हूँ तो आप बिल्कुल भी confused नहीं होंगे और आप वो steps अगर follow करेंगे तो आपको सारा concept एक बार में आ जाएगा step 1 आपको किसका बनाना है 3.5 step 1 draw AO कितना draw करना है आपको 3.5 cm step 2 draw आप पर्पेंडिकुलर आउन ए ओ ओ आट ओ ओ ओ ओ पे आपको ओ पॉइंट पर पर्पेंडिकुलर ड्रा करना है उसकी लेंग्थ डिसाइड अभी नहीं हुई आप ड्रा कर दीजे बस अब फिर इसके बाद step 3 में आप क्या करेंगे एक्स्टेंड एओ को एक्स्टेंड कर दें टू एबी बाई वन सेंटिमीटर एक सेंटिमीटर से एक्स्टेंड कर दें फिर क्या करें फिर एस 3 एस 4 जो पूर्थ स्टेप है पूर्थ स्टेप में जो ए एबी है एक्स्टेंड एओ टू एबी एबी को हाप करें दिवाइड एबी बाई टू एबी को टू से डिवाइड किया क्या आया एबी को टू से डिवाइड किया तो आपके पास 2.25 आया अब 2.25 आया तो एस 5 मार्क अपॉइंट मार्क यह मैं आपको यहाँ पे लिख भी देता हूं कि 4.5 को जब आपने 2 से डिवाइड किया तो आपके पास आ गया 2.25 मार्क अपॉइंट सी प्रोम ए अटा डिस्टेंस अफ कितनी डिस्टेंस पे अबी बाइड तू अबी की आधी डिस्टेंस कितनी डिस्टेंस है वो 2.25 अब इसके बाद इस पॉइंट को किस पॉइंट को इस सी पॉइंट को लेक्ट कैपिटल सी बिदा सेंटर आप दा सर्कल ड्राओ असर्कल कैसे एक सर्कल ड्राओ करेंगे आफ रेडियस कितनी रेडियस का 2.25 का सिय रेडियस का तो यह जब सर्कल आप ड्राओ करेंगे तो यह सर्कल इस तरीके का ड्रा ऑस लेट टिस इबी दर सेंटर औं सेमी सर्कल भी लिख सकते बिर आप चाहें तो यह स परिशानी ओए तो सेनी सर्कल लिक्ट सेमी सर्कल सेमी सर्कल सब्मस्च सकते हैं ऒग यह जो लाइन है जो पर्लाइन यह किश पॉइंट पेंटर्से وأब कर रही है इस point को mark करके नाम दे दे D तो D कौन सी point होगा तो यह step है आपकी 6 अब 7th step में 7th step में mark a point D D at the intersection of Semi-Circle and the perpendicular on O perpendicular on AO भी लिख सकते हैं AO at O तो इसको D नाम दे दिया आपने अब क्या करना है आपको जो 7th के बाद 8th step है फिर मैं आपको बताऊंगा इसा क्यों 8th step में O को center मानके considering O considering O O as the center of another circle and O D O as radius of the circle draw the circle draw the circle a circle कि उससे एक circle draw करे किसको इसको radius मानके तो जब इसको आप radius मानके draw करेंगे draw a dotted circle भी लिख सकते हैं अपन dotted यह dotted circle आप करें और यह मैं रब कर देता हूं draw a dotted circle यह dotted circle आपने एक draw कर दिया और जो intersect कर रहा है किसको intersect कर रहा है extended line AB को extended line AB को draw a dotted circle which intersects which intersects extended line AB at किस point intersect कर रहा है मानलो वो P point intersect कर रहा है extended line AB at P और S9 let O be situated at 0 मानलो की O किस पे situated है O को 0 मानू यह O है यह 0 है 0 तो जो P point की distance है O से P तक की यह distance क्या होगी root 3.5 होगी then O P is root 3.5 and mark this and therefore mark this O P as root 3.5 अब मैं आपको यह बता दूं कि यह root 3.5 ही क्यों है यह root 3.5 क्यों है यह इसका reason यह दा मैंने construction पर focus किया construction आपने समझ लिया तो सब कुछ समझ लिया अब ध्यान से सुनो मैं आपको बताता हूँ कि यह root 3.5 क्यों है O D यह जो radius है यह root 3.5 ही क्यों है क्योंकि यह भी radius है यह यह radius है तो यह भी radius है ध्यान से देखो यह कितना है 2.25 है यह कितना distance है यह वाला distance देखिए आप यह ले lesa सिल्डी पहराबर होगा यह HQ.25 होगा क्यों 2.25 होगा वाइआ क्योंकि यह क्या है ये भी radius है तो ये भी radius है clear? तो ये radius है इसलिए 2.25 ये distance क्या है? OC OC आप experience कर सकते हो देखो OC क्या चीज़े? OC कहोगे या CO कहो? कोई बात नहीं CO क्या चीज़े? CO CO है आपका AO-AC AO-AC AO क्या चीज़े? A से O तक की distance 3.5 3.5 में से A से C तक की distance 2.25 माइनस कर दी तो क्या बचेगा आपके पास? आपके पास बचेगा 1.25 तो CO आगया आपके पास 1.25 तो इसमें Pythogorus लगा दो किसमें? राइट ट्राइंगल COD में इन राइट ट्राइंगल COD कैसे लगेगा Pythogorus? Base square plus perpendicular square is equal to hypertenuous square CO कितना है? CO है आपके पास है 1.25 का square OD square नहीं पता CD square CD square 2.25 का square OD square OD square क्या होगा? 2.25 square minus 1.25 square हम इसको calculate नहीं कर रहे हैं इसको हम A square minus B square का formula लगा रहे हैं क्या formula A square minus B square का? A minus B A plus B तो यह हो जाएगा आपका OD square OD square आपका देखो दोस्तों OD square आपका हो जाएगा 2.25 minus 1.25 2.25 plus 1.25 2.25 में जो 1.25 गया तो क्या बचेगा? 2.25 में 1.25 जोड़ेंगे तो क्या बचेगा? 3.5 तो OD square कितना हो गया? 1 into 3.5 तो OD कितना हो गया? और includes 3.5 इसे लिए ये O से लेकर D तक की Distance कितनी है? ये O से लेकर D तक की Distance है Root 3.5 है अगर ये radius है अगर ये 199 जो dotted circle है इसका ये radius है तो ये भी तो radius होगा तो अगर ये center होगा तो ये center से ये distance भी कितनी होगी? root 3.5 ये भी root 3.5 यह तो मैंने हाथ से बनाया तो यह थोड़ा ज्यादा देखरा होगा आप उसको स्केल से मेजर करके बनाना तो यह आपके पास आजाएगा ओसे डी तक का डिस्टेंस रूट 3.5 और से पी तक का डिस्टेंस रूट 3.5 अब मैं आपको एक रूट 5 का भी बना के बताता हूं फिर रूट 7 का आप खुदी ट्राय कर लोगे आपको ज्यादा समय नहीं लगेगा अब आपको दो से टीन मिनिट्स का टाइम लगेगा और आप बना लेंगे तो ध्यान से देखिए आपको बनाना है रूट फाइव तो रूट फाइव के लिए आप क्या करें ए ले और ओ ले ये कितना लेना है आपको पाच सेंटिमीटर ओ के उपर एक परपेंडिकुलर डाल दे इसको एक्सटेंड करें एक यूनिट एक सेंटिमीटर ये टोटल कितना हो गया टोटल हो गया इसका 6 का आधा कितना होगा यहां लिग देता हूं 6 6 का आधा क्या होगा तक्रीवन थोड़ा सा आगे यहां पे होगा त्री यह कितना होगा यहां से यह तक यहां से यह तक यह त्री होगा इसको सेंटर माने है थी सी को सिंटर मानके एक एससा कलव बना दें यह सी इसको क्या नाम दिया था आउने इसको भी इसको कर Civics Crane Jr अब इसको रिधियर सीमान के एक डॉरटेट सरकल बनाएंगे तद कल आपका पी पर तकराएगा इसको पी नाम देंगे और इसको ओर इजिन बोलेंगे ze 0-0 je 0 और यहां से लेकर यहां तक डिस्टेंस कितनी हो जाखेगा आपकी यहां से लेखेट कि डिस्टेंस कि आपकी रूट 5 तो यह तकरीबन कि टाइम देख रहा था आपका 2 मिनिट से कंम टाइम में हुआ है लगबग यह अपने में रूट 5 मार्क कर दिया एक रूट 7 भी मैं मार्क करने के आपको तर्कीब बताता हूं रूट 7 का भी प्रसीजर आप देखूं और आपके टीचर अगर पूछते हैं तो आप उनको प्रूब भी दो रूट 7 के लिए क्या करेंगे आप एवो क्या बनाएंगे एवो बनाना है आपको 7 यह 7 बना दिया आपने ओ पर एक पर्पेंडिकलर डाल दें बड़ा सा डाल दें एक बड़ा दें इसको यह हो गया वन यूनिट यह कितना हो गया 7 यह टोटल कितना हो गया कि ऐबी कितना होगे आपके पास वेजर बीत तक की डिस्तंस कितनी हो जाएगी है यह 8 हो जाएगी एट का आधा कर दें आप वह एट का आधा कितना होगा फूर इसको सी कर दें यह थे राउन्डर रखेंगे इसको रेडियस मान के एक सरकल बना लेंगे यह से मी सरकला यह बना देंगे इसको क्या बोलेंगे जीरो और यहां से लेके यहां तक की डिस्टेंस क्या हो जाएगी आपकी यह डिस्टेंस क्या हो जाएगी यह डिस्टेंस हो जाएगी रूट 7 चाहो तो आप इसका प्रूफ भी देख सकते हो यह कितना है जैसे मैंने पहले बताया था वैसे ही इसका भी प्रूफ है यह 4 है यहां से लेके यहां तक यह 7 है तो यह कितना हो जाएगा आपका यह पोर्शन हो जाएगा 3 यह 4 है रेडियस तो यह भी रेडियस है 4 इसवाले ट्राइंगल में अगर पायटोगरम सलगाएंगे तो हाइपकेणिस का स्कॉरह 4 स्कॉरह जिबड़ happy ंदिया था ओडिश पॉरश रोड़ी जाल रोड़ी की सबस्क्राइब करेंये सब्सक्राइब करें चैनल को श्येर करें लाइक करें सबस्क्राइब करें सब तक बात पहुचा दें ताकि कोई भी एरिया हो कैसे भी स्टूडेंट हो सब तक मैथेमेटिक्स आसान हो जाए मेरी यही बेस्ट विसे से विश्यू और बेस्ट